कुंदन इन्होंने सवाल पूछा है कि मैं किसी की पूजा नहीं करता हूँ, लेकिन फिर मेरे घर के लोग जो वो बुजुर्ग लोग हैं बहुत खफा हो जाते हैं, बहुत नाराज हो जाते हैं, मुझे बहुत प्रेशर करते हैं, तो ये क्या सही बात है? यानी मैं पूजा नहीं करता हूँ ये भी सही बात है कि नहीं, और लोग इस ढंग से मेरे साथ बर्ताव करते हैं ये भी सही बात है कि नहीं? हमारे भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें स्वतंत्र विचार रखने का भी अधिकार दिया है और स्वतंत्र आचरण करने का भी अधिकार दिया है। उसी के साथ में हमें हमारा धार्मिक आचरण करने का भी अधिकार दिया है और उपासना करने का भी अधिकार दिया है। ये दोनों अधिकार हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने हमको दिए हैं। यानी आप अगर चाहो तो आपको पूजा करने का भी अधिकार है और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने आपको ये भी अधिकार दिया है कि आप अगर पूजा करना नहीं चाहते हो तो आपने नहीं करनी चाहिए। आप पर कोई जोर जबरदस्ती नहीं कर सकता है, आपको कोई ब्लैकमेल भी नहीं कर सकता है। अभी हमारे बुजुर्ग नाराज होते हैं तो कई चीजों के बारे में नाराज होते हैं। हमारे माता-पिता, घर के बुजुर्ग लोग कई चीजों के बारे में नाराज होते हैं। बुजुर्ग नाराज होते हैं इसलिए मैं कोई जी-, अपनी चीज, कोई भी चीज अपने जीवन में कंपलसरी अमल में लाता हूं, ऐसा जो व्यक्ति कहता है वो झूठ बोलता है, ऐसा मैं मानता हूं। हाँ, उसमें मैं दो बातें करने के लिए हमेशा कहता हूं कि जिसमें कोई वैल्यू की बात नहीं, मूल्य की बात नहीं, कोई तात्विक बात नहीं, ऐसे जगह पर आप अपने बुजुर्गों ने जो बात कही आपको पसंद भी नहीं है, फिर भी आपको अमल में लाने की गुंजाइश है, क्योंकि वो आपके वैल्यू की बात नहीं है, वो आपके मूल्य की बात नहीं है, कोई तात्विक बात नहीं है। थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट किया जाए तो उससे कुछ बिगड़ता नहीं। अगर उस कारण हमारे घर के लोग खुश रहें, उनको अच्छा लगे तो कर लेना चाहिए। लेकिन अगर कोई तात्विक बात है, मूल्य की बात है, आपके विचारों में बिल्कुल वो जमने वाली बात नहीं है, आपको लगता है कि ये विचार मुझ पर लादे जा रहे हैं, तब आपको बात न सुनने का अधिकार है और आपने वो आग्रह से वो बात अमल में लानी चाहिए। उसके स्टेप्स क्या होते हैं? पहली स्टेप होती है अपने घर के बुजुर्गों को ठीक ढंग से समझाओ, प्यार से समझाओ, बगैर चिढ़े, बगैर कुछ कम ज़्यादा कहे। आपको जो कहना है, क्यों आप इस बात को, यानी जैसे मैं पूजा क्यों नहीं करना चाहता हूं, शांति से बात रखिए। भाई कई लोग पूजा नहीं करते थे, विनोबा जी पूजा कभी करते नहीं थे, गांधी जी कभी पूजा नहीं करते थे, स्वामी विवेकानंद कभी पूजा नहीं करते थे। काफी बड़े-बड़े लोग जो अपने आप को धार्मिक कहलाते आए हैं, जिनको लोग धार्मिक मानते आए हैं, वो पूजा नहीं करते थे, वो मेडिटेट करते थे, मेडिटेशन का उपयोग करते थे। गांधी जी प्रार्थना का उपयोग करते थे, लेकिन पूजा नहीं करते थे कभी। तो आप ये सब बातें ठीक ढंग से समझा सकते हो। अब शायद गांधी जी का नाम नहीं चलेगा हमारे बुजुर्गों को, शायद विनोबा का नाम नहीं चलेगा, लेकिन विवेकानंद जी का तो नाम चलेगा। वो विवेकानंद जी के बारे में तो नहीं कह सकेंगे कि वो अधार्मिक व्यक्ति था इसलिए ऐसा करता था। इसलिए ये हमारी स्वतंत्रता की बात है। हमारे घर के लोगों का भी लोक शिक्षण करना, विचार करने के लिए उनको प्रवृत्त करना, ये भी हमारा काम है। लेकिन उनका अपमान न करते हुए, शायद ये बातें कहते वक्त उन्होंने हमारा अपमान किया तो भी उसकी तरफ ध्यान न देते हुए अपनी बात आत्मविश्वास से रखते जाइए, अपनी बात कहते जाइए। और जहां आपको लगता है कि ये मेरे लिए तात्विक बात है, मैंने अमल में नहीं लानी चाहिए, वहां अपना आग्रह कायम रखें। मैं आपको इतना आश्वस्त करता हूं कि इस कारण आपके घर के लोगों का आपके प्रति का प्रेम बिल्कुल कम नहीं होगा। आपके विचार अलग है, आप उनकी हर बात नहीं मानते हो, इसके बावजूद वो आपसे प्रेम करते रहेंगे। केवल हमारा हमेशा का बर्ताव उनके साथ में अच्छा होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए, उनका अपमान न करने वाला होना चाहिए। और अपने विचारों के बारे में आग्रह रखने का हमें अधिकार है, वो अमल में हम लाते रहेंगे। ये संभव है। मैं तो काल्पनिक बातें नहीं करता हूं, बहुत प्रैक्टिकल बातें करता हूं। हर एक को अपने जीवन में करना होता है। जो भी पुराने ढर्रे का जीवन उसमें परिवर्तन करना चाहता है, उस ढंग से जीना नहीं चाहता है, उस हर व्यक्ति को ये संघर्ष झेलना होता है। और हम करते हैं ये। हर बात तो हमारे माता-पिता की नहीं सुनते, उनके कई आग्रह होते हैं, उनके वो ऊपर जो संस्कार हुए उस कारण हर आग्रह हमारे जीवन में अमल में नहीं लाते हम।
तो इसलिए संवाद प्रक्रिया शुरू रहे, प्रेम का वातावरण कायम रहे और हमारा अलग आचरण, अलग व्यवहार या फिर अलग विचार भी कायम रहे, ये संतुलन बनाया रखा जा सकता है और ये संभव है, ये हमने करना चाहिए।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube channel Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।